हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका M R education YouTube channel में। आज हम बात करने जा रहे हैं R P S C E O and R O की सैलरी के बारे में। यह कितना पैसा कमाते हैं और ई ओ आर ओ सैलरी किसकी ज़्यादा है, ई ओ आर ओ में से कौन ज़्यादा पावरफुल है, इनको छुट्टियां एवं अन्य सुविधाएं किस प्रकार से मिलती है, ये सब हम बात करेंगे इन सब के बारे में। इससे पहले अगर आप नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अब शुरू करते हैं ईओ से। ईओ आपके अधिशासी अधिकारी, इनका ग्रेड पे होता है आपके बयालीस सौ, पे लेवल इलेवन में रखा है इनको। और EO in probation period EO की जो सैलरी होती है वह है छब्बीस हज़ार पाँच सौ, यह इनकी सैलरी होती है प्रोबेशन पीरियड में। अब डेडिकेट करेंगे जीपीएफ, तो जीपीएफ ग्यारह सौ प्लस आरजीएचएस छः सौ, इनकी कटौती होगी, नेट पे हो जाएगा आपके चौबीस हज़ार आठ सौ पर मंथ। तो आपको प्रोबेशन पीरियड के अंदर चौबीस हज़ार आठ सौ फिक्स सैलरी रहेगी आपके दो साल तक। यह है आपकी चौबीस हज़ार आठ सौ। अब बात करते हैं प्रोबेशन पीरियड के बाद की। तो ईओ का जो प्रोबेशन पीरियड के बाद सैलरी है, बेसिक पे होगा सैंतीस हज़ार आठ सौ, डीए आपको मिलेगा अड़तीस परसेंट, इसके हिसाब से चौदह हज़ार तीन सौ चौंसठ, और एच आर ए आपका नौ परसेंट मिलेगा, उस हिसाब से तीन हज़ार चार सौ दो। अब ग्रॉस पे आपकी पचपन हज़ार पाँच सौ छियासठ सैलरी होगी। अब डेडिकेट करते हैं जी पी एफ छः छः हज़ार, एस आई पी एफ पाँच हज़ार और आर जी एच एस के एक हज़ार। सबको डेडिकेट करेंगे तो आपके तैंतालीस हज़ार पाँच सौ छियासठ आपकी पर मंथ सैलरी होगी और आपके हर साल एग्रीमेंट भी लगता रहेगा। तो आपके जो प्रोबेशन पीरियड के बाद है ईओ की सैलरी वह है तैंतालीस हज़ार पाँच सौ छियासठ आपके अकाउंट में आएगी। बात करते हैं हम आरओ की। तो आरओ यानी राजस्व अधिकारी, इनकी सैलरी है आपके ग्रेड पे होगा अड़चास सौ और लेवल इनको ट्वेल्व में रखा है। और probation period, in probation period इनकी सैलरी जो है इकतीस हज़ार सौ रहेगी पर मंथ। अब डेडिकेट करते हैं जी पी एफ चौदह सौ प्लस छः सौ इनके आर जी एच एस के, तो नेट पे आपका हो जाएगा उनतीस हज़ार सौ। ये आपके आर ओ की सैलरी है उनतीस हज़ार सौ इन प्रोबेशन पीरियड के अंदर आपको कोई भत्ते वगैरह लागू नहीं होंगे। और अब बात करते हैं आर ओ के प्रोबेशन पीरियड के बाद की। तो आपका जो प्रोबेशन पीरियड के बाद आपकी जो सैलरी है बेसिक वह होगी चौवालीस हज़ार तीन सौ, डी ए अड़तीस परसेंट के हिसाब से आपके सोलह हज़ार आठ सौ चौंतीस हो जाएगा। एच आर ए आपको अगर नौ परसेंट के हिसाब से देखें तो तीन हज़ार नौ सौ सत्तासी आपका एच आर ए ग्रॉस पे। अब ग्रॉस जो सैलरी बनती है आपकी पैंसठ हज़ार एक सौ इक्कीस, यह आपकी सैलरी होगी। अब डेडिकेट करते हैं जी पी एफ वगैरह को, तो G P F, S I P F, R G H S और अदर आप इन सब की कटौती मिला के पंद्रह हज़ार आपकी कटौती होगी और आपका जो नेट पे बनेगा इन सबको मिला के वह पचास हज़ार एक सौ इक्कीस आपके पर मंथ सैलरी रहेगी प्रोबेशन पीरियड के बाद जो आपके अकाउंट में आएगी। तो यह देखिए हमने दोस्तों ईओ और आरओ की सैलरी किस प्रकार से मिलती है इनको। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।